Hello everyone, my name is Gaurav, welcome to WsCube Tech. WsCube Tech में आप सबका स्वागत है। आज के इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम बात करें तो बेसिकली हम SCADA सिस्टम को देखने वाले हैं। यस, यहाँ पर हमारे पास इंडस्ट्री ऑटोमेशन के अंदर हमारे पास बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं। जस्ट लाइक मैं बात करूँ यहाँ पर SCADA, PLC एंड यहाँ पर बात करें HMIs and motor drives होते हैं। यस, इन सभी के अंदर SCADA भी एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स है। तो आज के वीडियो लेक्चर से हम यहाँ पर SCADA सिस्टम को स्टार्ट करने वाले हैं। इसकी इस कंप्लीट प्लेलिस्ट के अंदर आपको SCADA सिस्टम कैसे यहाँ पे ड्रॉ किया जा सकता है किसी प्लांट का, यहाँ पे कौन-कौन से कंपोनेंट्स यूज होते हैं, प्लस बात करें SCADA सिस्टम पे कैसे वर्क किया जा सकता है, वो सारी चीजें हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो बात करें आज के वीडियो लेक्चर्स के अंदर, तो आज के वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम ये समझने वाले हैं कि SCADA क्या होता है, मतलब what is SCADA, SCADA कहाँ यूज होता है, प्लस यहाँ पर SCADA सिस्टम किस तरह से वर्क किया जा सकता है, और उसके बाद बात करेंगे उसके मेजर कंपोनेंट्स के बारे में कि उसके अंदर कौन-कौन से हमें मेजर कंपोनेंट्स देखने को मिलेंगे, प्लस यहाँ पे उसके बेनिफिट्स के बारे में देखेंगे। देखिए बात करूँ SCADA के लिए, तो SCADA के जो नाम होता है, मतलब फुल फॉर्म होती है, वो हमारे पास होती है supervisor control and data acquisition. देखिए इसके नाम के अंदर ही हमारा प्रॉपरली वर्क छुपा है। जस्ट लाइक मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल के तौर पर समझाऊं, यदि आप किसी भी इंडस्ट्रीज को लेते हैं, उस इंडस्ट्रीज के अंदर हमारे पास बहुत सारी मशीनरी होती है। यस, उस मशीनरी की आप यहाँ पर day to day, day to day आप यहाँ पर क्या करते हैं, उसको चेक करते रहते हैं कि उसके अंदर कोई फॉल्ट तो नहीं है, या वो प्रॉपरली वर्क कर रही है या नहीं कर रही है। यस, तो उस सभी के लिए आपको क्या करना पड़ता है, वर्कर्स को रखना पड़ता है। लेकिन जब से इंडस्ट्री ऑटोमेशन का यहाँ पर इंट्रोडक्शन हुआ है, तब से आपके पास जो यहाँ पर मशीनरी को यहाँ पर बार-बार चेक करने की जगह आप यहाँ पे क्या लगाते हैं, ऑटोमेटिक सिस्टम्स लगाते हैं, या फिर मैं बात करूँ यहाँ पर आप सेंसर्स लगाते हैं। उस सेंसर को मॉनिटरिंग करने के लिए, या फिर मैं बात करूँ उस सेंसर को आप अपने डिस्प्ले में डिस्प्ले करने के लिए, यस, डिस्प्ले में डिस्प्ले करने के लिए आप यहाँ पर क्या करते हैं, SCADA सिस्टम को यूज करते हैं। तो बेसिकली बात करें SCADA सिस्टम होता क्या है, तो आपके पास कोई भी कंट्रोल सिस्टम का जो डिजाइन होता है, यस, कोई भी कंट्रोल सिस्टम का डिजाइन होता है इंडस्ट्रीज के अंदर, उस कंट्रोल सिस्टम को आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं, मॉनिटरिंग करते हैं। या फिर मैं बात करूँ पूरे प्लांट का जो ऑपरेशंस होता है उसको आप यहाँ पर आप क्या कर रहे हैं, व्यू देख रहे हैं, मतलब किस तरह से वो वर्किंग कर रहा है। यस, ये वर्किंग आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं, अपनी जगह पर भी रख के देख सकते हैं, प्लस यहाँ पर आप किसी और प्लेसेस में हैं तब भी आप यहाँ पर वर्क कर सकते हैं। देखिए इसके नाम के बारे में बात करें थोड़ा सा कि SCADA क्या होता है, तो SCADA हमारे पास क्या होता है, supervisor control and data acquisition. देखिए नाम से पता चल रहा है, यहाँ पर बात करें सबसे पहले सुपरवाइजर के बारे में। सुपरवाइजर का वर्क मतलब होता है, यहाँ पर बात करें मॉनिटरिंग से, मतलब मतलब आप यहाँ पे क्या करते हैं, किसी भी चीज की मॉनिटरिंग करते हैं। जस्ट लाइक मैं बात करूं आपके प्लांट के अंदर, तो बहुत सारी मशीनरी लगी होती है, मशीनरी का अपना अपना वर्क होता है, लेकिन उसके अंदर हम यहाँ पर चेक करते हैं कि कोई फॉल्ट तो नहीं हो रहा है, या फिर कोई पर्टिकुलर चीज आपके पास कोई मिसप्लेस तो नहीं हो गई, या फिर कोई चीज आपके पास खराब तो नहीं हो गई है, या फिर वो यहाँ पर सही वर्क कर रही है या नहीं कर रही है, ये सारी चीजें हम यहाँ पर देखते रहते हैं। तो बेसिकली बात करें उन सभी चीजों को देखने के लिए आप क्या कर रहे हैं, वर्कर्स को यूज कर रहे हैं। उस वर्कर की जगह अब आप यहाँ पे क्या करते हैं, सेंसर्स को यूज करते हैं। सेंसर उसको चीजों को सेंस करता है, मतलब उसको चेक करता है कि हाँ ये वर्क कर रही है या नहीं कर रही है। लेकिन उन सभी चीजों को मॉनिटरिंग करना, मॉनिटरिंग करना मतलब आप यहाँ पर एक पर्टिकुलर रूम के अंदर बैठ के आप उसे देखते हैं कि हाँ ये चीजें वर्क कर रही है या नहीं कर रही, आप उस मशीनरी के पास जाए बिना।
क्लियर? तो उस चीज के लिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, SCADA को यूज करते हैं। देखिए बात करें SCADA के अंदर आप क्या करते हैं, सुपरवाइजर करते हैं, मतलब आप उसकी मॉनिटरिंग करते हैं, प्लस इसके साथ साथ उसके साथ साथ उसका कंट्रोल भी किया जा सकता है। जस्ट लाइक आपके मशीन्स के अंदर कुछ फॉल्ट्स हो गया है तो आप उस मशीन को यहाँ पर एट ए टाइम उसको स्टॉप करना चाहते हैं, तो आप क्या करते हैं, SCADA के थ्रू आप उस मशीन को स्टॉप करवा सकते हैं। तो बेसिकली बात करें SCADA के अंदर हमें दोनों फैसिलिटीज मिलती है। आप किसी सिस्टम के या किसी भी कंट्रोल सिस्टम्स के आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, उसको मॉनिटरिंग कर सकते हैं, प्लस इसके साथ साथ उसे आप क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। यस, किसी पर्टिकुलर पार्ट को आपको रनिंग करवाना है या स्टॉप करवाना है या फिर उसकी स्पीड को कम करना है, तो बेसिकली आप यहाँ पर SCADA की हेल्प से ये सब काम कर सकते हैं। तो SCADA आपको मॉनिटरिंग एंड कंट्रोलिंग दोनों को यहाँ पे फैसिलिटी देता है। बात करें यहाँ पर डेटा एक्विजिशन के बारे में। देखिए डेटा एक्विजिशन का मतलब यहाँ पर होता है कि डेटा को आपको कलेक्ट करना। देखिए पर्टिकुलर एक आपके पास मशीनरी की बात करूं तो पर्टिकुलर मशीनरी के अंदर आपके पास बहुत सारे डेटाज होते हैं। जस्ट लाइक उसका आरपीएम क्या चीज हो रही है, या फिर बात करें उसके अंदर वोल्टेज और करंट कितनी जा रही है, या फिर मैं बात करूं आपको कोई चीज है जो प्रोडक्शन दे रही है उसके अंदर कितना प्रोडक्शन हो रहा है। यस, ये सारे आपके पास डेटा आते हैं। तो SCADA सिस्टम के अंदर हमें एक और फैसिलिटीज मिलती है जिसके थ्रू आप क्या करते हैं, डाटा को कलेक्ट करते हैं कि उसके अंदर कितने आरपीएम का वर्क हो रहा है। यस, या फिर मैं बात करूं कितना पर्टिकुलर वोल्टेज उनको मिल रहा है, कितना करंट मिल रहा है, कितनी पावर सप्लाईज हो रही है, ये सारी चीजों का आप यहाँ पर डेटा को कलेक्ट कर सकते हैं और उस डेटा को कलेक्ट करके उस डेटा के अंदर एनालिसिस कर सकते हैं कि आपकी एक पर्टिकुलर मशीनरी सही ढंग से वर्क कर रही है या नहीं कर रही है। ये सारी चीजें आप उसके अंदर देख सकते हैं। तो बेसिकली बात करें SCADA सिस्टम के अंदर, यस, SCADA के पूरे पैकेज के अंदर आपको यहाँ पर मॉनिटरिंग, कंट्रोलिंग और डेटा को आपको कलेक्ट करना। अब चाहे डेटा आपके पास हिस्टोरिकल डेटाज हो या प्रेजेंट टाइम मतलब रियल टाइम डेटाज हो, ये दोनों चीजें आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। तो SCADA सिस्टम के अंदर आप हिस्टोरिकल डेटा भी देख सकते हैं और इसके साथ साथ बात करें आपके पास यहाँ पर जो रियल टाइम डेटा चल रहा है वो भी आप यहाँ पर देखा जा सकता है। तो SCADA का जो यहाँ पर मतलब होता है डेटा एक्विजिशन सिस्टम, यस, किसी भी चीज का आपका डेटा एक्विजिशन कर सकते हैं प्लस मॉनिटरिंग एंड कंट्रोलिंग कर सकते हैं। तो इस सभी चीजों के लिए यहाँ पर आप SCADA यूज कर सकते हैं। तो इसका जो मेजरिंग रोल जो है आपके पास किसी भी इंडस्ट्रीज के अंदर उस इंडस्ट्रीज को ऑटोमेशन की तरफ ले जाने के लिए यहाँ पे यूज किया जाता है। बेसिकली बात करें यहाँ पर तो इसका जो रोल होता है वो पीएलसी के साथ होता है। पीएलसी आपके पास SCADA से कनेक्ट होती है और पीएलसी आपकी मशीनरी से कनेक्ट होती है, जो कि आपके पास अलग-अलग सेंसर से कनेक्ट होती रहती है। क्लियर? सेंसर हमें डाटा को सेंसिंग करता है और वहां पर कोई भी चीज का आपको फॉल्ट मिले या फिर बात करें जिस तरह का आप यहाँ पर सेंसर को यूज कर रहे हैं उस तरह के सेंसर को सेंसिंग करके, मतलब उससे डेटा को यहाँ पर सेंस करके आपका जो सिग्नल है वो पीएलसी तक पहुंचाता है। पीएलसी का जो सिग्नल है वो आपके पास क्या करता है, यहाँ पर SCADA तक पहुंचाता है और SCADA के थ्रू हम यहाँ पर मॉनिटरिंग करते हैं। क्लियर? तो बेसिकली SCADA क्या होता है आपको क्लियर हो चुका होगा यहाँ पर कि SCADA क्या होता है। यस, किसी भी चीज का आप यहाँ पर या फिर बात करें किसी भी इंडस्ट्री के कंट्रोल सिस्टम्स का, यस, आप यहाँ पे मॉनिटरिंग कर सकते हैं, उसको कंट्रोलिंग कर सकते हैं, प्लस उसके डेटा को एक्विजिशन कर सकते हैं, मतलब आपके यहाँ से डेटा को रिकॉर्ड कर सकते हैं या रियल टाइम में आप उसे डेटा को देख सकते हैं।
अब बात कर रहे हैं यहाँ पर कि आपका जो SCADA है वो किस तरह से वर्क करता है। यस, SCADA सिस्टम के लिए आपके पास तीन चार मेजर कंपोनेंट्स होने चाहिए। जस्ट लाइक आपका देखिए फील्ड इंस्ट्रूमेंट्स, जैसे कि बात करूं यहाँ पर फील्ड इंस्ट्रूमेंट्स है आपके पास, उस फील्ड इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर आपके पास बात करें यहाँ पर बहुत सारे सेंसर्स लगे होते हैं जो अलग-अलग तरीके से वर्क करते हैं। जस्ट लाइक मैं बात करूं यहाँ पर ओवरफ्लो सेंसर्स होता है, मेटल डिटेक्टिंग सेंसर्स होते हैं यहाँ पर, यस, फायर डिटेक्टिंग सेंसर्स होते हैं, यस, इस तरह के हमारे पास बहुत सारे सेंसर्स होते हैं जिनका वर्क अलग-अलग तरीके से होता है और अलग-अलग इंडस्ट्रीज में अलग-अलग तरीके से यूज किया जा सकता है। वो जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं वो क्या करते हैं, आपके पास जो सेंसर्स होते हैं वो फील्ड इंडस्ट्रीज में लगे हुए होते हैं। जो फील्ड इंडस्ट्रीज के जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनके साथ सेंसर क्या करता है, उनके डेटा को कलेक्ट करता है, या फिर उसके अंदर कोई भी सिग्नल्स है। जस्ट लाइक मैं बात करूं एक मशीनरी है, उस मशीनरी के अंदर आपके पास यहाँ पर कोई भी मेटल उसके अंदर फंस चुका है। अब उस पर्टिकुलर टाइम पे आपकी मशीनरी आपके पास क्या हो चुकी है, यहाँ पर ब्लॉक हो चुकी है, या फिर बात करें उसकी जो रनिंग है वो यहाँ पे स्लो हो गई है। अब उसकी वजह से आपका जो प्रोडक्शन है उसके अंदर आपके पास क्या होता है, डिले आ सकता है, या फिर बात करूं आपका प्रोडक्शन रुक सकता है। अब उस प्रोडक्शन को नहीं रोकने के लिए या फिर एट ए टाइम हमें कैसे पता चले कि हमारा जो यहाँ पर है उस मशीनरी के अंदर कुछ फॉल्ट आ चुका है, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, SCADA सिस्टम को लगाते हैं, ताकि हम अपने कंट्रोल रूम के अंदर बैठे-बैठे हम उस सिस्टम के अंदर जो बैठे आपका जो फॉल्ट हुआ है वो उसको देख सकें। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, फील्ड के अंदर हमारे पास अलग-अलग सेंसर्स होते हैं, उन सेंसर्स को लगाते हैं। वो सेंसिंग क्या करता है, वो हमें आपके पास जितने भी आपके पास सेंसर्स के अंदर जितने भी आपके पास सिग्नल्स होते हैं वो क्या करता है, पीएलसी तक पहुंचाता है। अब पीएलसी का काम शुरू होता है। पीएलसी के अंदर आपके पास क्या होता है, यहाँ पर इनपुट आउटपुट डिवाइस लगे होते हैं। आपके पास देखिए बात करें पीएलसी उस डाटा को कलेक्ट करता है और सीपीयू के जरिए SCADA सॉफ्टवेयर तक पहुंचाता है। तो बेसिकली बात करें SCADA सॉफ्टवेयर हमें क्या करता है, यहाँ पर डाटा को कलेक्ट करता है और हमें यहाँ पे बताता है कि आपके पास उस मशीनरी के अंदर कुछ फॉल्ट है या फिर बात करें कुछ प्रॉब्लम्स है। यस, फिर आपके पास आप हम क्या कर सकते हैं SCADA सॉफ्टवेयर के थ्रू या तो हम वहीं पे बैठे बैठे मैनुअली उसके अंदर वर्क कर सकते हैं, यदि कुछ वर्किंग करने के पोजीशंस पे है तो हम वहीं पे वर्क कर सकते हैं, या फिर हम बात करें हम मशीनरी के पास जाके भी उसको यहाँ पर रिवॉल्व कर सकते हैं। क्लियर? तो SCADA सिस्टम तक हम क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन पहुंचाते हैं। SCADA के थ्रू हम वापस क्या करते हैं, सीपीयू तक सिग्नल देते हैं और सीपीयू को सिग्नल देके हम पीएलसी तक सिग्नल देते हुए वापस फील्ड के अंदर देते हैं। देखिए बेसिकली ये जो प्रोसेस होता है, ये प्रोसेस आपके पास इनपुट आउटपुट प्रोसेस पे वर्क करता है। यदि आप किसी चीज को इनपुट दे रहे हैं और फिर उसी से वापस आउटपुट ले रहे हैं, फिर वापस इनपुट दे रहे हैं, तो हम यहाँ पर डायरेक्टली इसको यूज कर सकते हैं। या फिर हम क्या कर सकते हैं कि कोई भी हमारे पास फॉल्ट्स वगैरह आते हैं तो हम उसके अंदर भी डाटा को यहाँ पर रीड कर सकते हैं, देख सकते हैं सिग्नल के अंदर कोई भी प्रॉब्लम होती है। तो बेसिकली हमारे पास इस तरह से हमारा जो SCADA है वो वर्क करता है। SCADA के अंदर मैं बात करूं तो SCADA आपके पास क्या है, एक सॉफ्टवेयर रहता है वो सॉफ्टवेयर आपके पास अपने पीसी के अंदर या फिर बात करें आपके पास लैपटॉप के अंदर आप इंस्टॉल कर सकते हैं, फिर उसके अंदर आप यहाँ पर उसको मॉनिटरिंग करने का काम कर सकते हैं। लेकिन ये जो SCADA सॉफ्टवेयर है ये कंपलसरी प्रॉपरली तरीके से पीएलसी से कनेक्ट होता है और पीएलसी से जितने भी हमारे पास सिग्नल्स होते हैं वो आपके पास SCADA के अंदर जाते हैं। SCADA की प्रॉपर जो आपके पास कंट्रोलिंग होती है और जो भी आप यहाँ पर इनपुट देते हैं SCADA को, वो वापस आपके पास क्या होता है, पीएलसी तक आता है। यदि आप यहाँ पर इनपुट कुछ भी नहीं देना चाहते, आप केवल मॉनिटरिंग के लिए यूज करना चाहते हैं, तो भी आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, SCADA को यूज कर सकते हैं। तो I think I hope so clear समझ में आ चुका होगा SCADA किस तरह से वर्क करता है और SCADA का क्या रोल है इंडस्ट्रीज के अंदर। अब देखिए बात करें यहाँ पर जो मेजर कंपोनेंट्स है SCADA के, जरा उसको देखें। इससे पहले हम यहाँ पे देखें कि हमारे जो इंडस्ट्रीज होती है वो किस किस लेवल के अंदर वर्क करती है। बेसिकली बात करें हम यहाँ पर तो आपके पास जो यहाँ पे पीएलसीज होता है वो बेसिकली इंडस्ट्रीज लेवल के अंदर यूज होता है। तो बेसिकली आपके पास एक कंप्यूटर सेंटर होता है जहाँ पे आप बैठे बैठे क्या करते हैं, उसकी कंट्रोलिंग करते हैं। यस, ये आपके पास यहाँ पर प्रोडक्शन शेड्यूलिंग के अंदर आपके पास वर्क करता है। नेक्स्ट बात करें यहाँ पर प्रोडक्शन कंट्रोलिंग के अंदर, जिसके अंदर आपके पास बीच में कंप्यूटर्स लगे होते हैं जो क्या करते हैं, कंट्रोलिंग का काम करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपके पास सुपरवाइजर कंप्यूटर लगे होते हैं जो कि आपके पास यहाँ पर जो पीएलसी से जो सिग्नल्स आते हैं वो इसके अंदर आपके पास स्टोर होते हैं और वो आगे पहुँचाने का वर्क करते हैं। फिर आपके पास यहाँ पर पीएलसीज आते हैं जहाँ पे आपके पास बहुत सारे कंट्रोलिंग डिवाइस लगे होते हैं। जस्ट लाइक मैंने आपको बताया था सेंसर्स होते हैं और भी हमारे पास कंपोनेंट्स होते हैं जो कि यहाँ पे कंट्रोलिंग का वर्क करते हैं, जिसके अंदर हमारा मोटर ड्राइव भी आता है। यस, मोटर ड्राइव भी आपके पास एक कंट्रोलिंग डिवाइस है जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, मोटर को कंट्रोल कर सकते हैं। यस, उनको अलग अलग फ्रीक्वेंसी के अंदर रन करवाना हो गया, या फिर मैं बात करूं यहाँ पर अलग अलग वोल्टेज के ऊपर रन कराना हो गया, तो ये सारे काम आप क्या करते हैं, मोटर ड्राइव के थ्रू कर सकते हैं। तो बेसिकली वो भी आपके पास क्या कंट्रोलिंग सिस्टम होता है और ये सारा कुछ करता है आपके पास कनेक्ट प्लांट से। प्लांट के थ्रू आप यहाँ पर बिना प्लांट में गए हुए आप उसको यहाँ पर मॉनिटरिंग के साथ साथ उसको कंट्रोलिंग कर सकते हैं। क्लियर। अब हम बात करते हैं यहाँ पर SCADA के मेजर कंपोनेंट्स के बारे में कि SCADA के अंदर हमें कौन कौन से कंपोनेंट्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो SCADA के कंपोनेंट्स की बात करूं तो सबसे पहला हमारे पास है एमटीयू कंपोनेंट। देखिए एमटीयू मतलब मास्टर टर्मिनेटिंग यूनिट्स के बारे में बात करें यहाँ पर, ये आपके पास बेसिकली SCADA से कनेक्टेड होता है। यस, SCADA के अंदर जो भी हमें सिग्नल्स बोलता है, यस, वो हमें एमटीयू के थ्रू मिलता है, या फिर SCADA से जो भी हमें सिग्नल्स देना होता है वो हम यहाँ पर एमटीयू के थ्रू देते हैं। उसके बाद हमारा पास जुड़ा होता है आरटीयू। आरटीयू होता है रिमोट टर्मिनेटिंग यूनिट। ये क्या करती है कि आपके पास जितने भी फील्ड डिवाइस है, जस्ट लाइक सेंसर्स हो गया यहाँ पर, मोटर ड्राइव्स हो गए यहाँ पर, जितने भी हमारे फील्ड्स के अंदर जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स यूज होते हैं, या फिर मैं बात करूं जितने भी हमारे industrial automation के अंदर कंपोनेंट्स हम यूज करते हैं, यस, उन सारे कनेक्टेड किससे होते हैं, यहाँ पर बात करें आरटीयू से कनेक्टेड होते हैं। आरटीयू से हमें यहाँ पर सिग्नल्स मिलते हैं किसको, एमटीयू के अंदर। एमटीयू के हम यहाँ पर यूज करते हैं SCADA के अंदर। तो बेसिकली प्रकार यहाँ पर देखें तो ये पूरा आपके पास एक चेन होती है जिसके थ्रू आप यहाँ पे वर्क करते हैं। तो ये दोनों जो सिस्टम्स होते हैं ये आपके पास SCADA सिस्टम के अंदर आप यहाँ पर पीएलसी से भी इसे कनेक्ट कर सकते हैं। यस, पीएलसी का भी रोल आपके पास कुछ इसी तरह से वर्क करता है। यहाँ पर पीएलसी आपके पास बेसिकली बात करें SCADA से कनेक्ट होती है और पीएलसी के थ्रू आप क्या करते हैं, अपने सेंसिंग डिवाइस या फिर industrial automation के अंदर यूज होने वाले जितने भी कंपोनेंट्स हैं वो सारे आप यहाँ पे कनेक्ट करते हैं। फिर आपके पास जो इंडस्ट्रीज के अंदर कंपोनेंट्स है उसको कनेक्ट करते हुए आप यहाँ पे वर्किंग करते हैं।
क्लियर? बात करें कम्युनिकेशन नेटवर्क, तो इन सभी के बीच में आप जो इस नेटवर्क का यूज करते हैं उसको हम यहाँ पे कम्युनिकेशन नेटवर्क कहते हैं। तो बेसिकली बात करें इसके लिए हम यहाँ पर अलग-अलग नेटवर्क का यूज करते हैं जिसके थ्रू यहाँ पर इसको वर्किंग किया जा सकता है। देखिए बात करें यहाँ पर तो आप इथरनेट्स वगैरह इन सभी कंपोनेंट्स का कम्युनिकेशन नेटवर्क का यूज करते हुए भी आप यहाँ पे वर्क करते हैं। क्लियर? तो ये हमारे कुछ मेजर कंपोनेंट्स होते हैं जिसकी वजह से हम यहाँ पे क्या करते हैं SCADA को यूज करते हैं, जिसके अंदर एमटीयू आ गया यहाँ पर बात करें, आरटीयू हो गया यहाँ पर बात करें, और हमारे पास यहाँ पर हो गया कम्युनिकेशन नेटवर्क, जो कि क्या करता है आपके पास किसी प्लांट से लगाकर आपका जो कंट्रोलिंग रूम है जहां पर आप बैठे स्टडी कर रहे हैं या फिर किसी चीज को मॉनिटरिंग कर रहे हैं, वहां तक के बीच के अंदर जितने भी कंपोनेंट्स लगे होते हैं ये सारे हमारे पास वर्क करते हैं। क्लियर? अब हम बात करते हैं बेनिफिट्स के बारे में कि SCADA का बेनिफिट्स क्या हो रहा है। तो देखिए इससे हमें क्या बोलता है, यहाँ पे बात करें तो इससे रिलायबिलिटी इंक्रीज हो जाती है। यस, आपके पास बात करें रिलायबिलिटी इंक्रीज हो जाती है, प्लस इसके साथ साथ बात करें आपके पास यहाँ पे जो वर्कर्स रहते हैं, यस, उनको यहाँ पर फील्ड में ना भेज के आप डायरेक्टली आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, कंट्रोलिंग कर सकते हैं, प्लस उसकी मॉनिटरिंग कर सकते हैं। क्लियर? इसके साथ साथ बात करें यदि आपके किसी सिस्टम के अंदर कोई फॉल्ट आ गया, जस्ट लाइक मैंने आपको एक एग्जांपल बताया था कि आपकी कोई मशीनरी है, उस मशीनरी के अंदर कोई मेटल मेटल आ चुका है, तो उस मेटल को आप कैसे डिटेक्ट कर सकते हैं। प्लस यहाँ पे बात करें उस मेटल के आने पर आपकी मशीनरी के अंदर कोई फॉल्ट ना आए, उसके लिए आप यहाँ पर अलार्म यहाँ पर रख सकते हैं। तो ये सारी चीजें हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। क्लियर? इसके साथ साथ बात करें यहाँ पर देखिए estimate need to manual data collection, मतलब आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, अपने जो यहाँ पे वर्क हो रहा है किसी मशीनरी के थ्रू उसका आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, डाटा कलेक्ट कर सकते हैं। किसी पर्टिकुलर टाइम के अंदर किस तरह से आप यहाँ पर वर्क कर रहा है मशीनरी, या फिर बात करूं कितना इनपुट कितना आउटपुट हमें मिल रहा है, प्रॉपरली वर्क कर रही है या नहीं कर रही है, इसका हम डाटा कलेक्ट कर सकते हैं। तो बेसिकली बात करें यहाँ पर तो आपके पास डाटा आपके पास यहाँ पर हिस्टोरिकल भी कलेक्ट कर सकते हैं, प्लस बात करें रियल टाइम का, मतलब आपके पास अभी जो आपके पास वन रन कर रहा है उसी टाइम का जो डाटा है वो भी आप यहाँ पे कलेक्ट कर सकते हैं। क्लियर? इसके साथ साथ बात करें यहाँ पर तो आपके पास देखिए मेंटेनेंस होगी, आपके पास maintenance of equipments and the spots of the area improve, मतलब आपके पास किसी चीज को कब मेंटेनेंस करना है, किस समय उसको रिपेयरिंग करना है, वो ऑटोमेटिकली आप यहाँ पर उसके अंदर अलार्म सेट करके, या फिर मैं बात करूँ आपका कोई सिस्टम है उसका आप पर्टिकुलर कोई मेंटेनेंस टाइम दे रखा है, जस्ट लाइक वन ईयर हो गया, टू ईयर्स हो गया, तो उस इस टाइम पर, उस पर्टिकुलर टाइम पर आपको वो क्या कर सकता है, सिग्नल दे सकता है कि इस पर्टिकुलर टाइम पर अब आपका जो सिस्टम है वो यहाँ पर फॉल्टी होने वाला है, तो आप उससे पहले उसका क्या करें, मेंटेनेंस करवा लें, या फिर आपके जो सिस्टम है उसकी जो यहाँ पे एफिशिएंसी है वो यहाँ पे कम होने वाली है, तो उस पर्टिकुलर सिस्टम को आप यहाँ पर रिपेयर करा दें। इस तरह के जो आपके पास अलार्म्स होते हैं या फिर मेंटेनेंस का जो टाइम होता है वो यहाँ पर आप दे सकते हैं और उनको यहाँ पर आप मॉनिटरिंग कर सकते हैं। यस, जस्ट लाइक मैं बात करूं इससे पहले जब industrial automation से पहले हम जब वर्क करते थे तो हम किसी पर्टिकुलर मशीन्स के अंदर, किसी पर्टिकुलर मेंटेनेंस के अंदर बात करें, यहाँ पर मशीन की मेंटेनेंस के बारे में बात करें यहाँ पर, तो उसके लिए हमें रिकॉर्ड को रिकॉर्ड करना पड़ता था, मतलब आपके पास रिकॉर्ड को यहाँ पर मैनुअली बुक्स के अंदर रिकॉर्ड करना पड़ता था और वहां पर हमें लिख के रखना पड़ता था कि ये जो मशीन है ये कितने साल के बाद आपको रिपेयर करनी है या फिर इसके अंदर कब फॉल्ट आ सकता है, कब इसका एफिशिएंसी कम हो सकती है, तो वो सारी चीजें हमें रिकॉर्ड करनी पड़ती है।
लेकिन SCADA सिस्टम से हम क्या कर सकते हैं, उसका जितना भी डाटा है, यस, उसको स्टोर करके एक पर्टिकुलर टाइम के ऊपर हम उसका अलार्म दे सकते हैं, प्लस यहाँ पर एक नोटिफिकेशन दिया जा सकता है। क्लियर? तो स्टोरी का आपके पास बात करें यहाँ पर, तो आपके पास जितना भी मेंटेनेंस होता है वो सारी चीजें देख सकते हैं। बात कर, बात करें अगला यहाँ पर, तो आपके पास यहाँ पर historicals provides to ability and view the data in various way, मतलब आप यहाँ पर जो डाटा है उनको यहाँ पे कलेक्ट कर सकते हैं। हिस्टोरिकल डाटा हो गया आपके पास, प्रेजेंट टाइम का डाटा हो गया, वो भी अलग अलग तरीके से आप इसे ग्राफिकली भी देख सकते हैं। आपके पास यहाँ पे डेटा शीट्स के अंदर भी आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। इन सभी चीजों का आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। बात करें इंप्रूव एफिशिएंसी, मतलब आपकी जो सिस्टम है, आपकी जो इंडस्ट्रीज है, उसके एफिशिएंसी को इंप्रूव कर सकते हैं। जस्ट लाइक मैं बात करूं, यदि आपके पास पहले मैनुअली वर्क होते थे यहाँ पर सारे काम को, यस, किसी पर्टिकुलर मशीन के ऊपर आपको पर्टिकुलरली आपके पास वर्कर्स यहाँ पर रखने पड़ते थे, लेकिन आज के टाइम में जब हम SCADA और पीएलसी का यूज कर रहे हैं, इस समय आपकी जो एफिशिएंसी है वो ज्यादा इंप्रूव हो चुकी है। प्लस यहाँ पर जो कंट्रोलिंग है, यस, आप अपने कंट्रोल रूम के अंदर कर, कर सकते हैं, बजाय आप यहाँ पर किसी मशीनरी के ऊपर वर्क करें, यस, किसी मशीनरी के पास जाके उसके अंदर वर्क करने की जगह आप अपने कंट्रोल सिस्टम से या कंट्रोल रूम के अंदर से आप जाके वर्क कर सकते हैं। देखिए, बात करें SCADA सिस्टम का यूज कहाँ कहाँ हो रहा है, तो आज की डे टू डे लाइफ के अंदर आप यहाँ पर ऑयल की जो फैक्ट्रीज होती हैं, यस, ऑयल मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्रीज होती है, या फिर बात करें यहाँ पर प्योरिफिकेशन फैक्ट्री होती है, यस, आपके पास कोई भी चीज की प्रोडक्शन की फैक्ट्रीज हो गई, यहाँ पर जितने भी हमारे इंडस्ट्रीज एरियाज हो गए यहाँ पर, उन सभी चीजों के अंदर हम यहाँ पर SCADA को यूज कर रहे हैं। यस, बेसिकली आपके पास यहाँ पर SCADA के थ्रू आप उसके अंदर अच्छे ढंग से कंट्रोलिंग कर पाते हैं, इसलिए हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, SCADA को यूज कर रहे हैं। तो आई थिंक क्लियर समझ में आ चुका होगा कि SCADA क्या होता है और इसका किस तरह से यूज किया जा सकता है, इसके बेनिफिट्स क्या क्या हैं और किस तरह से हम इसको मॉनिटरिंग कर सकते हैं, ये सारी चीजें क्लियर हो गई। अब हम अपने अगले वीडियो लेक्चर्स के अंदर मिलेंगे, जहां पर बेसिकली हम SCADA को स्टार्ट करेंगे कि SCADA सिस्टम के ऊपर कैसे वर्क किया जा सकता है, इसके कौन-कौन से आपके पास पार्ट होते हैं जिसके अंदर हम इनका यूज करने वाले हैं, ये सारी चीजें देखने वाले हैं। क्लियर? तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching this video.